हेलो एवरीवन, आज की इस video में हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग जो है वो अपने प्रोजेक्ट के अंदर authentication परफॉर्म कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग यहाँ पे अपना authentication पे क्लिक करेंगे और एक authentication provider जो है वो हम लोग यहाँ पे जो है वो ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग साइन इन मेथड पे क्लिक करेंगे, ईमेल एंड पासवर्ड पे क्लिक करेंगे, क्योंकि हम लोग ईमेल एंड पासवर्ड की बेस पे जो है वो authentication एंड लॉगिन करवाना चाहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपके पास यूज़र्स, because अभी कोई भी यूज़र हमने ऐड नहीं किया तो हम यहाँ पे इसको जो है वो लॉगिन नहीं करवा सकते। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऐड यूज़र पे क्लिक करूँगा और इधर मैं abc@gmail.com इसको हम लोग जो है वो ये पासवर्ड दे देंगे। इसके पासवर्ड की जो लेंथ है वो 6 डिजिट तक या 6 लेटर्स तक आपके पास होनी चाहिए। हम यहाँ पे ऐड यूज़र करवा लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास देख रहे हैं आप एक यूज़र जो है वो क्रिएट हो चुका है, ये उसकी ईमेल है और ये उसका जो एक यूनिक आईडी है जो उसको authentication ने प्रोवाइड की है, ये वहाँ पे हम लोग प्रोजेक्ट के अंदर भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं, सबसे पहले हम लोग लॉगिन की जो फंक्शनैलिटी है इसको परफॉर्म करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या करने जा रहे हैं, यहाँ पे हम लोग फायरबेस की कुछ डॉक्यूमेंटेशन है authentication के रिलेटेड, उसको हम लोग फाइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे फायरबेस ऑथ डॉक्स। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास सबसे पहले क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास authentication का जो ऑप्शन है आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसमें हम लोग वेब का जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करवाएंगे और वेब ऑप्शन पे जो है वो हम लोग sign in with pre built UI के साथ हम लोग जो है वो ये चीज़ें सिलेक्ट करवा लेंगे। गेटिंग स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। गेटिंग स्टार्टेड पे आपके पास जो है वो यहाँ पे फायरबेस का जो है वो जो उसकी लाइब्रेरीज है उसके बारे में आपको यहाँ पे बताया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि साइन अप यूज़र्स, अगर आपने साइन अप करना हो तो उसके लिए हम लोग यहाँ से कोड मैनेज करेंगे, बट अभी फिल वक्त हम लोग लॉगिन की फंक्शनैलिटी परफॉर्म करना चाहते हैं तो आइए सबसे पहले हम लोग इसे परफॉर्म करेंगे। यहाँ से जो ये फाइल है हम लोग इसको जो लाइन हमारे पास लिखी हुई है इसको हम लोग कॉपी करेंगे और अपना जो लॉगिन का कोड होगा हमारा, जिसमें हम लोगों ने लॉगिन की स्क्रीन जो हमने अपनी क्रिएट की थी यहाँ पे हम लोग इसको क्रिएट कर ओपन कर लेंगे। लॉगिन की स्क्रीन पे हम लोग टॉप पे जो है वो इसे इंपोर्ट करवा देंगे। यहाँ पे हम इसे जो इंपोर्ट करवा देंगे। ओके, तो सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे ये जो गेट आथ है इसको इंपोर्ट नहीं करना, because हमने इसको ऑलरेडी फायरबेस लास्ट video में, अगर आपने अभी तक फायरबेस की जो है वो इंटीग्रेशन नहीं की तो हमारी लास्ट video में आप लोग देख सकते हैं कि हमने कैसे फायरबेस को जो है वो इंटीग्रेट किया था अपने react native ऐप के साथ और किस तरीके से हमने उसके एरर्स को रिजॉल्व किया था। तो चलते हैं, सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे हमने यहाँ पे गेट ऑथ को ऑलरेडी इंपोर्ट कर लिया और उसकी हमने एक अलहदा से जो एप्लीकेशन है ऑथ के नाम से वो क्रिएट कर ली हुई है। तो सबसे पहले लॉगिन की स्क्रीन पर जाएंगे और यहाँ पे आप इंपोर्ट करेंगे ऑथ को, इंपोर्ट ऑथ, और ये ऑथ जो है वो ये जैसे हम लोगों ने app.js में इसको इंपोर्ट करवाया था वैसे ही हम लोग जो है वो यहाँ पे भी इसको इंपोर्ट करवा लेंगे, इंपोर्ट ऑथ। यहाँ से हम इसको फायर स्टोर से जो है फायरबेस की जो फाइल है कॉन्फ़िगरेशन की इसको वहाँ से इंपोर्ट करवा लेंगे। अभी यहाँ पे हम लोग app.js में लॉगिन की जो स्क्रीन है इसको टॉप पे रखवा लेंगे यहाँ पे, ताकि हमारा जब लॉगिन करे तो लॉगिन की जो स्क्रीन है वो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो नज़र आनी चाहिए हमें। तो यहाँ पे हम इसको पेज को रीलोड करवा लेंगे। रीलोड करवाने के बाद आपके पास जो आपकी स्क्रीन है लॉगिन की ये टॉप प्रायोरिटी पे आपको जो है वो नज़र आएगी। तो जैसे ये स्क्रीन लोड होगी हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले लॉगिन की स्क्रीन पे मूव करेंगे और यहाँ पे हम लोग एक फंक्शन क्रिएट कर लेंगे const login and is equal to, यहाँ पे अगर आप लोगों ने कोई भी मेथड या फंक्शन बनाना हो तो उसका तरीकाकार ये होता है कॉन्स्ट लॉगिन और then हम लोग यहाँ पे फंक्शन की ब्रैकेट्स लगाएंगे, उसके बाद हम लोग यहाँ पे अपनी वो चीज़ें ऐड करेंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हमने सबसे पहले जो है वो यहाँ से ये वाला जो कोड है पहली लाइन को आपने रिमूव करना है। यहाँ से आप इस कोड को कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद आप इसको जो है वो यहाँ पे ऐड करवा लेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लॉगिन की स्क्रीन जो है वो हमारे पास डिस्प्ले हो रही है। मैं यहाँ से इस कोड को जस्ट पेस्ट करूँगा एंड फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करने से हमारे पास ये इंडेंट हो जाएगा। Sign in with email and password, क्योंकि हमारा जो provider था वो हमने sign in with email and password use किया था। तो यहाँ पे ये ऑथ जो है वो हमारी जो फायरबेस की जो authentication है ये उसको एक्सेस करेगा। उसके बाद जो ईमेल मैंने एंटर किया होगा यहाँ से इस फील्ड से, उसके बाद यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं abc@gmail.com and then हम लोग अपना password एंटर करवाएंगे। password 123456 था हमारे पास। ओके, अब जब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो हम लोगों ने ईमेल अभी राइट किया वो यहाँ पे हमारे ईमेल की स्टेट में, अगर आपको useState का नहीं नॉलेज तो आप हमारी रिएक्ट हुक्स की जो video है उसको देख सकते हैं, वहाँ पे कंप्लीट इसकी जो है वो डिटेल के साथ जो है वो मैंने video बनाई थी। तो अगर आप useState के बारे में नहीं जानते या रिएक्ट हुक्स के बारे में नहीं जानते तो आप उस video को देख के इसका नॉलेज दे सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो ईमेल हम लोग एंटर कर रहे हैं वो ईमेल में सेव होगा, जो password हम लोग एंटर करेंगे वो password में सेव हो जाएगा। इसमें आपके पास दो ऑप्शंस डिस्प्ले हो रहे हैं, एक then और सेकंड जो है वो आपके पास कैच है। जो then है ये आपकी सक्सेसफुल authentication पर रन होता है। Let's suppose अगर आपका ईमेल और password वैलिड है, ऑथेंटिकेटेड है, तो जो then की फंक्शनैलिटी है ये परफॉर्म होगी। और अगर आपका जो ईमेल और password है इसमें कोई फॉल्ट है या ये ईमेल और password रॉन्ग है तो ये ऑटोमेटिकली आपको जो है वो कैच के अंदर से जो है एरर्स है वो डिस्प्ले करवाएगा। तो मैं इसकी थोड़ी सी सेटिंग करवा लूँगा। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम कहेंगे अगर हमारी जो authentication है सक्सेसफुली परफॉर्म होती है तो हम इसको होम स्क्रीन पे जो है वो मूव करवाएंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे navigation dot navigate. Okay, navigation dot navigate basically आपको नेक्स्ट स्क्रीन पे मूव करवाएगा और उसके टॉप पे आपको जो है वो एक एरो नज़र आएगा कि आप इसको दोबारा से लॉगिन की स्क्रीन पे मूव करवा सकते हैं। बट हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे नेविगेशन डॉट रिप्लेस का बटन यूज़ करेंगे ताकि वो नेक्स्ट स्क्रीन पे जाए और उसके बाद उसको रिवर्स स्क्रीन पे आने का ऑप्शन नहीं होना चाहिए जब तक कि वो लॉग आउट नहीं कर देता। तो यहाँ पे हम लोग रिप्लेस लिखेंगे और रिप्लेस में हम लोग अपने उस स्क्रीन का नाम लिखेंगे जिस स्क्रीन पे हमने इसको मूव करना है। तो हम लोग होम स्क्रीन का नाम लिखेंगे यहाँ पे लॉगिन की स्क्रीन में। ऑटोमेटिकली वो जब भी लॉगिन करेगा तो इसको वो उस स्क्रीन पे मूव करवा देगा। उसके बाद कैच के अंदर हम लोग अपना एक एरर जो है वो डिस्प्ले करवाएंगे। यहाँ पे एरर मैसेज है, हम इसको अलर्ट करवा देंगे। अलर्ट करवाने ये होगा कि आपके पास जो आपका मैसेज है वो आपके मोबाइल की स्क्रीन पे जो है वो डिस्प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे अलर्ट और इसके अंदर हम लोग अपना एरर मैसेज जो है वो यहाँ पे डिस्प्ले करवा देंगे, जो हमें react native से रिटर्न होगा उसका एरर जो इस फंक्शन से, इस API से हमें रिटर्न होगा, हम लोग उसको जो है वो डिस्प्ले करवा देंगे अपनी स्क्रीन पे। तो लॉगिन का जो फंक्शन है इसको हम लोग यहाँ पे ऑन प्रेस पे कॉल कर लेंगे। Let's suppose जहाँ पे हमने लॉगिन लिखा हुआ है, लॉगिन का जो बटन हम लोगों ने लास्ट टाइम क्रिएट किया था उस पर ऑन प्रेस पे हम लोगों ने ईमेल और पासवर्ड को डिस्प्ले करवाया था लास्ट वीडियो में। तो यहाँ पे हम लोग इसको जो है वो कॉल करेंगे लॉगिन के फंक्शन को और सेव कर देंगे। जैसे सेव करेंगे तो हमारा पेज जो है वो रिफ्रेश होगा, ईमेल और पासवर्ड जो वहाँ पे हमने डेटाबेस में रखा था वो और ये दोनों मैच करेंगे और उसके बाद हमें ये यहाँ पे जो है वो डिस्प्ले करवाएगा। तो मैं यहाँ पे ना लॉगिन का एक अलर्ट में मैसेज भी डिस्प्ले करवा दूंगा कि इसने वाकई इसको लॉगिन करवाया है। तो यहाँ पे then में हम लोग लिखेंगे अलर्ट यूज़र लॉगिन सक्सेसफुल। तो सबसे पहले हम इसको सेव कर लेंगे और सेव करने के बाद हम लोग इसको जो है वो लॉगिन के जो बटन है इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यूज़र लॉगिन सक्सेसफुली का जो ऑप्शन है वो हमारे पास डिस्प्ले हो गया और हमने सक्सेसफुली जो है वो यूज़र को डिस्प्ले करवा दिया, यूज़र को लॉगिन करवा लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं होम के बिल्कुल साथ कोई एरो डिस्प्ले नहीं हो रहा कि आप इसको वापस स्क्रीन पे जो है मूव कर सकें। तो आज की वीडियो में हम लोगों ने लॉगिन की जो कंप्लीट फंक्शनैलिटी है इसको परफॉर्म किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंशाल्लाह जो है वो अपना जो है वो लॉग जो साइन अप की जो फंक्शनैलिटी है इस पे वर्क करेंगे। इस तरीके से लॉगिन एंड साइन अप हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो आज के लिए मुझे इजाज़त दें। Thank you so much.